Hello student, good morning, good afternoon, good evening, good night, whenever you watching this video guys. इस वीडियो के अंदर मैं आपको B.Sc Agriculture के बारे में काफ़ी डिटेल में बताने वाला हूं। दोस्तों पिछली वीडियोस के अंदर कमेंट्स के माध्यम से स्टूडेंट ने B.Sc Agriculture के रिगार्डेड कई तरह के क्वेश्चंस पूछे, जिसमें सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा गया था एंट्रेंस एग्जाम के रिगार्डेड, टॉप कॉलेज के बारे में, फीस के बारे में या जॉब प्रोफाइल के बारे में या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया से रिलेटेड कई तरह के क्वेश्चंस आए थे, जिसमें एक स्टूडेंट ने क्वेश्चन किया था कि सर क्या आर्ट और कॉमर्स के जो स्टूडेंट हैं वो इस कोर्स करने के लिए एलिजिबल है या नहीं है। तो इस वीडियो के अंदर आपको काफ़ी सारे क्वेश्चंस का जवाब मिलने वाला है और फिर भी आपको कोई क्वेरी रह जाती है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं, जानते हैं B.Sc Agriculture के बारे में। तो B.Sc Agriculture है क्या? ये bachelor of education in agriculture इसका फुल फॉर्म होता है। यानी ऐसे स्टूडेंट जो कि कृषि विभाग में जाना चाहते हैं, यानी उनका जो इंटरेस्ट है वो एग्रीकल्चर में है, तो वो लोग इस कोर्स को कंप्लीट कर सकते हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें, यानी कि कौन-कौन से स्टूडेंट हैं जो कि इस कोर्स को करने के लिए एलिजिबल हैं, तो ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने अपनी ट्वेल्थ में पीसीबी या पीसीएम यानी फिजिक्स Chemistry मैथ या फिजिक्स Chemistry बायोलॉजी यानी ये सब्जेक्ट है, तो वो इस कोर्स को करने के लिए एलिजिबल है। एटलीस्ट आपके 50% मार्क्स होने चाहिए ट्वेल्थ में, टेंथ प्लस ट्वेल्थ में। अगर आप S C S T category से बिलोंग करते हैं तो आपको 5% का डिस्काउंट छूट दी जा सकती है, राइट। तो जैसे कि स्टूडेंट ने क्वेश्चन पूछा था कि सर क्या आर्ट और कॉमर्स के स्टूडेंट इस कोर्स को करने के लिए एलिजिबल है या नहीं है, तो दोस्तों जैसा कि यहाँ पर रूल कहता है कि आपके पास साइंस सब्जेक्ट होना चाहिए ट्वेल्थ में, तो आप लोग एलिजिबल नहीं हैं। जितने भी आर्ट और कॉमर्स के स्टूडेंट हैं वो वो सब इस कोर्स को करने के लिए एलिजिबल नहीं है। आपके पास पीसीएम होना चाहिए या पीसीबी होना चाहिए। कोर्स ड्यूरेशन, अब हम दोस्तों बात करेंगे कोर्स ड्यूरेशन के बारे में। तो ये 4 साल का एक अंडर ग्रेजुएट कोर्स होता है, एक प्रोफेशनल डिग्री होती है जिसमें टोटल 8 सेमेस्टर होते हैं। अब 4 साल का कोर्स है और 8 सेमेस्टर है, यानी कि दोस्तों एक साल के अंदर 2 सेमेस्टर होते हैं। दोस्तों एक और वीडियो मुझे बनाना होगा इसके सिलेबस के रिगार्डेड, राइट। जितने भी ऐसे स्टूडेंट हैं जो चाहते हैं कि इसके सिलेबस में काफ़ी डीपली या ब्रीफली मैं डिस्कस करूं इसके सिलेबस के बारे में, तो वो लोग कमेंट करके बता सकते हैं। इस वीडियो के अंदर मैं आपको सिलेबस के बारे में डिस्कस नहीं करूंगा क्योंकि बहुत बड़ा सिलेबस है और एक सेपरेट वीडियो उसके ऊपर बनाना होगा, और सब्जेक्ट और सिलेबस इन दोनों को उसके अंदर मैं डिस्कस करूंगा। अब हम बात करते हैं B.Sc Agriculture में एडमिशन का क्या प्रोसीजर होता है। तो दोस्तों एडमिशन इसमें डायरेक्ट भी हो सकता है और एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू भी होता है। अगर आप एक बेस्ट कॉलेज से B.Sc Agriculture की डिग्री लेते हैं, एक अब एक यूके एक यूजी डिग्री है, अगर आप इस डिग्री को किसी अच्छे कॉलेज से जैसे BHU से आप लोग कंप्लीट करते हैं, तो इससे क्या होता है कि इससे आपको एक अलग से वहाँ पर प्लेसमेंट के भी चांसेस रहते हैं। एक तो आपकी अच्छे कॉलेज से डिग्री आपको मिल जाती है जिससे आपको पीजी में भी बहुत आसानी से एडमिशन मिलने के चांसेस होते हैं, राइट। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना, अगर आप किसी अच्छे कॉलेज से लेते हैं उसका बेनिफिट आपको अलग से होगा। तो आप लोग ट्राई करें कि आप लोग एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू जाएँ, राइट, क्योंकि अच्छे कॉलेज में एडमिशन लेने का सिर्फ एक ही तरीका है वो है एंट्रेंस एग्जाम को क्वालिफाई करना। डायरेक्ट एडमिशन में आप कैसे होता है, देखिए मेरिट बेस पर होता है। जो, जो भी आपका ट्वेल्थ टेंथ प्लस ट्वेल्थ में जो भी आपके मार्क्स होते हैं तो उसी के बेस पर एक मेरिट लिस्ट जारी कर दी जाती है। तो मेरिट बेस पर और पर्सनल इंटरव्यू के बेस पर डायरेक्ट एडमिशन लिया जाता है। बहुत सारे कॉलेज हैं। अब यहाँ पर कॉलेज के मैं नाम भी बताऊंगा, एंट्रेंस टेस्ट के बारे में भी आपको बताऊंगा, लेकिन स्पेशली मैं आपको बताना चाहूँगा अगर आपके स्टेट, जैसे आप लोग उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते हैं या मध्य प्रदेश से बिलोंग करते हैं, इंडिया के किसी भी स्टेट से आप लोग बिलोंग करते हैं, तो आपको ध्यान रखना है आपके जो स्टेट में जो टॉप कॉलेज है उसके बारे में आपको जानकारी लेनी है। उसके बाद आपको देखना है कि कौन सा एंट्रेंस एग्ज़ाम होगा जिसे आपको देना होगा। फिर उस एंट्रेंस एग्ज़ाम के जो सिलेबस होगा उसको उस कॉलेज की वेबसाइट पर जाकर आपको डाउनलोड करना होगा। यानी कुछ प्रोसीजर्स हैं जिन्हें आपको फॉलो करना होगा, राइट। अब यहाँ पर आप कई बार ऐसा होता है कि आप लोग गए वेबसाइट पर और एंट्रेंस सिलेबस आपसे डाउनलोड नहीं हो रहा है, या फिर आपको पता चल गया कि भाई इस, इस वेबसाइट पर या इस कॉलेज ने अपने एंट्रेंस सिलेबस को नहीं दिखाया है, तो अब आप लोग उसके प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चंस पेपर हैं उसके बेस पर आप लोग उसका सिलेबस जान सकते हैं, राइट। जिस तरह के क्वेश्चंस पूछे गए होंगे उसी टॉपिक को आप लोग प्रिपेयर करके अपना एंट्रेंस एग्जाम को अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको स्पेशली ध्यान देना होगा कि आप लोग किस कॉलेज से करना चाहते हैं। तो आपको ये डिपेंड करता है कि आपके पूरे जो स्टेट में कौन सा कॉलेज सबसे बेस्ट है, राइट, उसी के अकॉर्डिंग आप लोग चूज़ करेंगे। अब जैसे यहाँ पर हमने बात की एंट्रेंस एग्जाम के बारे में, मेरिट बेस्ड का तो आपको पता चल गया कि इसमें स्पेशली पर्सनल इंटरव्यू होता है और मेरिट बेस पर ही आपका एक लिस्ट जारी कर दी जाती है जिसके बेस पर आपको पता चल जाता है कि आपका एडमिशन हुआ है या नहीं हुआ है। एंट्रेंस एग्जाम में आप लोग एंट्रेंस एग्जाम देते हैं। अगर हम इंडिया में टॉप एंट्रेंस एग्जाम की बात करें, जैसे BHU UET, Banaras Hindu university इसको कंडक्ट कराती है इस एग्जाम को। इस एंट्रेंस एग्जाम को अगर आप क्वालिफाई करते हैं तो आपको BHU में एडमिशन मिल जाएगा। वहां से आप लोग इस अंडर ग्रेजुएट डिग्री को प्राप्त कर सकते हैं जो कि है B.Sc Agriculture, राइट। इसके अलावा दोस्तों Uttar Pradesh combined agriculture and technology entrance test, यदि आप यूसी, यूपी से बिलोंग करते हैं तो आप लोग इस एंट्रेंस टेस्ट को दे सकते हैं। इसके थ्रू भी आप B.Sc Agriculture में एडमिशन ले सकते हैं। जितने भी टॉप कॉलेजेस हैं उत्तर प्रदेश के अंदर उसके थ्रू आप इस, जैसे ही आप इस एंट्रेंस एग्जाम को क्वालिफाई करेंगे और जितना आपकी कितनी रैंकिंग रहती है, आपको कितने वहाँ पर मार्क्स मिलते हैं, उसके अकॉर्डिंग आपको एक अच्छे कॉलेज में एडमिशन मिल जाता है। तो ठीक इसी प्रकार से बहुत सारे एंट्रेंस टेस्ट के मैंने यहाँ पर नाम लिखे हैं जो कि टॉप हैं जिनके बारे में। इसके अलावा और भी बहुत सारे एंट्रेंस टेस्ट हैं, ऐसा नहीं है। एंट्रेंस टेस्ट के ऊपर एक अलग से मुझे वीडियो बनाना होगा जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि एंट्रेंस टेस्ट को आप कैसे आप लोग उसको प्रिपेयर करें। मेरे पास बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि B.Sc Agriculture के स्टूडेंट हैं, जो कि बताते हैं कि सर B.Sc Agriculture के अंदर सिलेबस जो हमारा थ्योरेटिकल पेपर होता है उस पर तो फोकस करना ही होता है, लेकिन प्रैक्टिकल में सिक्सटी परसेंट थ्योरी तो वहाँ पर फोर्टी परसेंट ही कवर होती है, प्रैक्टिकल सबसे ज़्यादा होता है। एक अच्छे कॉलेज में मोस्टली यहाँ पर आपको प्रैक्टिकल पर ज़्यादा फोकस किया जाता है। इसके अलावा दोस्तों और भी बहुत सारे ऐसे कॉलेज होते हैं, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ होती हैं जो कि B.Sc Agriculture स्टूडेंट के लिए अपना एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट कराती हैं, जिसके थ्रू आप लोग B.Sc Agriculture के अंदर एडमिशन ले सकते हैं। जैसे for example Chhattisgarh pre agriculture test, इस टेस्ट को क्वालिफाई करने के बाद छत्तीसगढ़ में जितने भी बेस्ट एग्रीकल्चर के लिए कॉलेज होते हैं वहाँ पर आपका एडमिशन आसानी से हो जाता है। एग्रीकल्चर कॉमन एंट्रेंस टेस्ट, इस टेस्ट को कंडक्ट कराती है Acharya N G Ranga agriculture university, जिसके थ्रू आप लोग इस कॉलेज के अंदर एडमिशन ले सकते हैं। एनटीए भी दोस्तों अपना एक एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट कराती है, जिसके थ्रू आप लोग B.Sc Agriculture के अंदर एडमिशन ले सकते हैं। तो ठीक इसी प्रकार से जितने भी स्टेट्स होते हैं उनमें एक पर्टिकुलर टेस्ट कराया जाता है, जिसके थ्रू आप लोग यानी एक एंट्रेंस एग्जाम आपको क्वालिफाई करना होगा, जिससे कि आप लोग को बेस्ट कॉलेज मिल सके। जैसे for example Orissa university of agriculture and technology entrance test, या Rajasthan JET, Rajasthan joint entrance test, Punjab agriculture university common entrance test, या Madhya Pradesh pre agriculture test, या इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय कॉमन एंट्रेंस टेस्ट। तो ये वो एंट्रेंस टेस्ट है जिन्हें क्वालिफाई करने के बाद आपको B.Sc Agriculture के लिए बेस्ट कॉलेज मिलेंगे, राइट। इन कॉलेज के अंदर अगर आप बीएससी अपनी कंप्लीट करते हैं तो मतलब प्लेसमेंट के भी काफ़ी ज़्यादा चांसेस होते हैं, यानी बाहर से कंपनीज आती हैं जो कि इन स्टूडेंट को जॉब ऑफर करती हैं, राइट, हाई सैलरी पैकेज के, के साथ। तो आपको ध्यान रखना है कि अगर आप एक अच्छे कॉलेज से एंड एक अच्छे कॉलेज में अगर आपको एडमिशन लेना है तो एंट्रेंस क्वालिफाई करना होगा। तो एंट्रेंस क्वालिफाई करने के लिए उसका सिलेबस, उसके बारे में मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा, उस वीडियो को आप लोग ज़रूर देखें अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं तो। अब हम बात करते हैं दोस्तों टॉप कॉलेज के बारे में, राइट। तो यहाँ पर मैंने अभी बात किया एंट्रेंस एग्जाम के बारे में। अब मैं आपको बताता हूँ जो टॉप कॉलेजेस हैं, यानी जहाँ पर प्लेसमेंट के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं, राइट। जैसे Chandigarh university, BHU, Tamil Nadu agriculture university, या Roorkee institute of technology, college of agriculture Imphal, Visva Bharati university, या Acharya N G Ranga agriculture university, जिसके बारे में मैंने आपको बताया कि इस एंट्रेंस एग्जाम को जैसे आप क्वालिफाई करते हैं तो आपको इसमें आसानी से एडमिशन मिल जाएगा। लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी, ऐसी और भी बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं। आपको बेसिकली करना क्या है, आपको ये देखना है कि आप लोग जैसे किसी रा-, किस राज्य से बिलोंग करते हैं, इंडिया में किस स्टेट से आप लोग बिलोंग करते हैं। आप उत्तर प्रदेश, यूपी से बिलोंग कर रहे हैं, या फिर आप मध्य प्रदेश से बिलोंग कर रहे हैं, बिहार से बिलोंग कर रहे हैं, यानी इंडिया के किसी भी स्टेट से आप बिलोंग कर रहे हैं तो उस स्टेट के अंदर जो एग्रीकल्चर के लिए कौन-कौन से बेस्ट कॉलेज हैं, वहाँ पर आपका एम होना चाहिए कि आप लोग वहाँ पर एडमिशन लें, एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू जाएँ, राइट। तो ये कुछ टॉप कॉलेजेस हैं, इनके ऊपर भी एक अलग से मैं वीडियो बनाऊंगा जिसमें लगभग बहुत सारे स्टेट्स के अलग-अलग स्टेट्स के लिए गवर्नमेंट और जो प्राइवेट कॉलेज हैं उनके बारे में मैं आपको काफ़ी डिटेल में बताऊंगा, राइट। तो अगर हम बात करते हैं फीस के बारे में, यानी B.Sc Agriculture अगर आप इस कोर्स को करते हैं तो आपको फीस कितना लगेगा। तो फीस की बात करें दोस्तों, अगर आप एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू जाते हैं तो आपकी जो फीस होती है लगभग तीस हज़ार से डेढ़ लाख तक, यानी यहाँ पर मैं पूरे ईयर की पूरे कोर्स ड्यूरेशन की बात कर रहा हूँ, यानी चारों साल में लगभग आपके तीस हज़ार से डेढ़ लाख या दो लाख तक आपका खर्च आ सकता है। ये डिपेंड करता है कि आप किस कॉलेज में एडमिशन ले रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर आप प्राइवेट कॉलेज के लिए जाते हैं तो लगभग आपका डेढ़ लाख से चार लाख रुपए खर्च हो सकते हैं अगर आप प्राइवेट कॉलेज के अंदर डायरेक्ट एडमिशन लेते हैं। ये ये भी डिपेंड करता है कि आप किस कॉलेज के अंदर एडमिशन ले रहे हैं, राइट। अलग अलग कॉलेज अलग अलग फैसिलिटी देता है, अलग अलग तरह के प्रैक्टिकल्स कराता है, अलग अलग तरह का उनका सिलेबस होता है, अलग अलग तरीके का उनका तरीका होता है, तो इसीलिए वहाँ पर जो फीस होती है वो काफ़ी ज़्यादा वेरी करती है। तो ये था फीस डिटेल के बारे में।
तो आप लोगों को कोशिश करना है कि अगर आप एक अच्छे कॉलेज में आपका एडमिशन हो जाए तो वो ज़्यादा आपके लिए बेस्ट रहता है, राइट दोस्तों। सो गाइज फाइनली अब हम बात करते हैं जॉब profile के बारे में, यानी अगर आप अपनी ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन B.Sc Agriculture से कंप्लीट करते हैं तो आपके पास कौन-कौन सी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि ये जो एग्रीकल्चर सेक्टर होता है ये हमारी कंट्री का बैकबोन है और सबसे ज़्यादा जॉब ऑफर अगर आप देखें तो यहाँ पर करियर अपॉर्चुनिटी या जॉब अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा है, राइट। गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर दोनों ही अलग-अलग पोस्ट के लिए जॉब ऑफर करते हैं। जैसे अब यहाँ पर कौन-कौन सी पोस्ट हो सकती है, वो एग्रीकल्चर ऑफिसर के पोस्ट पर या प्लांट ब्रीडर या सीड टेक्नोलॉजिस्ट या मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव या एग्रीकल्चर रिसर्च साइंटिस्ट या असिस्टेंट प्लांटेशन मैनेजर या एग्रीकल्चर डेवलपमेंट ऑफिसर या फार्म मैनेजर या राइस ब्रीडर या एग्रीकल्चर लेक्चरर भी आप बन सकते हैं अगर आप अपनी मास्टर डिग्री कंप्लीट करते हैं। इसके बाद आप प्रोजेक्ट मैनेजर बन सकते हैं, आप लोग असिस्टेंट मैनेजर टी या असिस्टेंट मैनेजर रबड़ या असिस्टेंट मैनेजर कॉफ़ी, यानी दोस्तों बहुत सारी अभी जो प्रोफाइल्स हैं जिसके ऊपर मुझे अलग से एक वीडियो बनाना पड़ेगा जिसमें मैं आपको बता सकूं कि यदि आप अपनी ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन B.Sc Agriculture के लिए कंप्लीट करते हैं तो कौन-कौन से जॉब अपॉर्चुनिटीज़ है। इसके ऊपर काफ़ी डिटेल में आपको बताना होगा क्योंकि दोस्तों बहुत सारे जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं जो कि आप उसमें फ़ायदा उठा सकते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट सोचते हैं कि सर कैसे हमें एग्रीकल्चर ऑफिसर ये पोस्ट कैसे निकलती हैं, वैकेंसीज कैसे निकलती हैं। जैसे आप लोग सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम पर जब आप जाते हैं तो वहाँ पर कई तरह के जो प्राइवेट और गवर्नमेंट जो होते हैं सेक्टर होते हैं वो इस तरह के जॉब ऑफर करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम गवर्नमेंट सेक्टर की बात करें, जैसे आपने नाम सुना होगा इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट या नेशनल सीड कॉर्पोरेशन लिमिटेड या फिर फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया या नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड या Indian council of agriculture research, ये कुछ ऐसे बहुत सारे इंस्टीट्यूट होते हैं, बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन होते हैं जो कि B.Sc Agriculture student के लिए जॉब ऑफर करते हैं, राइट। जितने भी ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट करते हैं B.Sc Agriculture के स्टूडेंट, उनके लिए जॉब ऑफर किया जाता है, राइट। और जैसा, जैसे कि मैंने आपको बताया, बहुत सारे अगर आप किसी अच्छे कॉलेज से आते हैं वहाँ पर आपकी प्लेसमेंट के चांसेस भी बहुत ज़्यादा होते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करें प्राइवेट सेक्टर की, तो प्राइवेट सेक्टर की तरफ से भी बीएससी, यूजी और पीजी स्टूडेंट के लिए जॉब ऑफर किए जाते हैं, राइट। जैसे बहुत सारी कंपनीज होती हैं, ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं, इंस्टीट्यूशंस होते हैं जो कि इन स्टूडेंट्स के लिए जॉब ऑफर करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल कुछ फर्टिलाइजर्स की कंपनीज होती हैं, माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस होते हैं, या फिर एग्रीकल्चर मार्केटिंग या फिर एग्रीकल्चर बायोटेक ऑर्गेनाइजेशन, कई तरह के ऐसे इंस्टीट्यूशंस या ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं जो कि जॉब ऑफर करते रहते हैं, जिसके ऊपर मैं एक अलग से काफ़ी डिटेल में आपको वीडियो बनाऊंगा, राइट। future scope के बारे में भी बहुत सारी यहाँ पर, क्योंकि ऐसा होता है कि यहाँ पर जॉब अपॉर्चुनिटीज़ तो बहुत ज़्यादा है लेकिन future scope भी इसमें बहुत ज़्यादा है, तो उसके बारे में मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर आपको इसी तरह की और भी जानकारी चाहिए तो। और आपको जो भी क्वेश्चन होता है आप लोग कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टाटा।